जौला जी में सड़क पर पड़े गड़ों को बरने के लिए कियेगी गटिया पैचवर्ग मामले का SDM अंकु शर्मा ने कड़ा संख्यान लिया है ये बावत उन्होंने प्रोजेक्टर डारेक्टर से बात की है साथ ही उन्होंने उमीद जताई है कि वे इस मामले में उचित कदम उठाएंगे जौला जी में सड़क पर पड़े खड़ों को बरने के लिए कियेगी गटिया पैचवर्ग मामले का SDM अंकु शर्मा ने कड़ा संख्यान लिया है और इस बावत उन्होंने प्रोजेक्ट डारेक्टर से बात की है साथ ही उन्होंने उमीद जताई है कि वे इस मामले में उचित कदम उठाएंगे SDM अंकु शर्मा ने बताया कि बीते रोज ही लोगों की बिरोध की वाद ये मामला उनके द्यान में आया था और जब खुद उन्होंने सड़क पर नजर दड़ाई तो उन्होंने भी माना कि लोगों का बिरोध सही है और पहले ही नजर में साफ दिख रहा है कि सड़क में जो पैच वरक का कारे हुआ है उसकी उतनी गुनबता नहीं है जितनी होनी चाहिए थी उन्होंने बताया कि सड़क पर पड़े गड़ों को लेकर पहले वी कई वार नेशनल हाईवी से बात कर चुके हैं लेकिन अब मामला उजागर होने के बाद उन्होंने दोवारा नेशनल हाईवी के प्रोजेक्ट टारेक्टर से बात की है साथ ही उन्हें बताया गया कि सड़क में हुए पैचवर्फ की गुणबत्ता को लिखकर जो सवाल लोगों को द्वारा उठे हैं इसके बारे में वे खुद जाच करें साथ ही इस पर कड़ा संख्यान ले SDM ज्वाला जी ने ये भी माना कि रोड की हालत ठीक नहीं होगी तो सवाविक ही है कि दुर्गितनाएं बढ़ेंगी उन्होंने कहा कि बहनों और सड़क का आपस में सीधा संपर्क है ऐसे मैं मैं भी इस बात को मानता हूँ कि लोगों के हित में रोड की हालत जल्द ही ठीक होने चाहिए और ये संबंदित सिस्टम की जिम्मेदारी बनती है कि वे जल्द ही खराब सड़कों की मामले में संख्यान लेकर उस पर कारिया करना सुनिशित करें बताते चलें कि शहर में बीते कई महीनों से पड़े इन गड़ों की वज़ा से कई दुरकटनाएं हो चुकी हैं और अब दोवारा इस गटिया पैचवर्ग से दो पहिया बहनों को और मुसीबत आ सकती है दरसल सड़क पर किये पैचवर्ग के कुछी गंटों में उख़ने के बाद इसी निकली बजरी सड़क पर बिखरी पड़ी है और जो दोपहिया बहनों के लिए हाथ से का कारण बन सकती है रास्की राजमारग पर पैचवर्ग की काम की निगरानी नहीं की जारी है इसको लेकर लोगों ने संबंदित बीवाग को गेरा है और उनकी कारण पर नाली पर भी कई तरह के सवाल खड़े किये हैं यही नहीं बीवाग के साथ-साथ ही लोगों ने क्वाल्टी बिन की कारण पर नाली को भी कट-कड़े में लिया है साथ ही इस तरह के मामलों में कड़ा संख्यान लेने की बात की है लोगों का आरोप है कि कई बार परदेश के कई क्षेत्रों में इस तरह की कारिया सामने आते हैं लेकिन ऐसे मामलों में ठेकेदार पर कोई ठोस कारेवाई नहीं की जाती है जिसके चलते ये मामली बार बार सामने आने को मिलते हैं इनका आरोप है कि शहर में हुए पैचवर्ग के कारियों का कुछ ही गंटों में ये हाल है तो अन्य जगा के हालात सडकों के कैसे ही रहे होंगे इस कारिय को देख कर ही स्वस्ट हो रहा है बताते चलें कि जोला जी वो इसके साथ लगती जगों पर सडक पर पड़े गड़ों को बरने के लिए किया गया पैचवर्ग कुछ ही गंटों में उखड़ गया है जिसको लेकर जोला जी के स्थानी लोगों ने नेशनल हाईवे के किलाप मोर्चाख हो दिया है इसी बीच बिवाग दोरा जिस ठेकेदार को इन गड़ों को बरने को लेकर पैचवर्ग का कार्या दिया था उसका भी लोगों ने गिराप किया था साथ ही इस काम को रुकवा दिया था लोगों का कहना है कि बिवाक जोद ही इन सभी खड़ों पर सही पैचवर करे और सड़कों को सही करे ना कि कार्या के नाम पर खाना पूरती हो उनसे भी मेरी बात हुई है और मैंने इनफेक्ट में इसके बारे में पहले भी उनसे बात करता रहा हूं कि इसको प्राइटी पे लें इसका आपको तो मैंनको कहा है कि इसकी गुरुवत्ता को लेके जो सवाल उठे हैं उनके बारे में वह एंकॉयर करें और मुझे उमीद है कि वो इसमें कोई उसी कदम लेंगे इस सर्क पे पहले भी अक्सिडेंट हो चुके हैं किसी बज़ा से और आजकल तो बहुत जादा है इसके बारे में साचारा नहीं है अगर रोड की हालत ठीक नहीं होगी तो जो दुरगटनाय है भू बढ़ेंगी तो मैं इस वात को मानता हूं कि अकर लोगों के हीत में रोड की जो हालत है वो जल्दी से जल्दी ठीक होनी चाहिए और यह सिस्टम की जमेवाली है